तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है कि आप लोग ठीक ही हो गए। तो आप सभी का स्वागत है सोर्ड एंड मैजिक वॉन्ड्रिया के एपिसोड नंबर 12 में, और ये सीरीज का लास्ट एपिसोड रहने वाला है। तो उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आएगी। चलिए फिर बिना देरी करे स्टार्ट करते हैं आपकी जो है वीडियो को। तो जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा था, यहाँ पे विल और उसके दोस्त डंजन के अंदर आ जाते हैं, लेकिन वो डंजन के अंदर फंस जाते हैं और उनके सामने एक बहुत बड़ा मॉन्स्टर आ जाता है, लेकिन यहाँ पे कोई भी बंदा उसे जो हरा नहीं पाता। अब आगे जो मॉन्स्टर होता है वो यहाँ पे टीना के ऊपर हमला करने वाला होता है, लेकिन जो टीना होती है वो जो होती है उसके हमलों से बच जाती है। और जिसके बाद जो सीन होता है वो एकदम से आसमान में से कूद के आता है और यहाँ पे जो फायर मैजिक होता है उसका जो इस्तेमाल करता है। लेकिन हम देखते हैं कि इतने तगड़े फायर मैजिक को देख के सारे बंदे शौक में आ जाते हैं। यहीं पे जो एरिस होती है ये कह रही होती है कि ये तो इतना एडवांस मैजिक है, लेकिन फिर भी इस मॉन्स्टर को कुछ भी नहीं हुआ, आखिरकार अब क्या होगा। यहीं पे जो सीन होता है वो कह रहा होता है कि सही में इस मॉन्स्टर को हराने के लिए इतना जो मैजिक है वो काफी नहीं है, हमें कुछ और करना होगा। तभी हम विल को देखते हैं जिसके आगे क्रिस्टल गिर जाता है और विल यह उस क्रिस्टल को यहाँ पे जो समझ जाता है। यहीं पे जो रॉक्स होता है वो कहता है कि तुम एनिमेशन का नाम याद करो, एनिमेशन का नाम है Wand and Sword, तुम्हें Wand and Sword को एक साथ जो है लेके आना होगा। तभी हम एक जगह एल्फी को देखते हैं जो यहाँ पे घायल पड़ी होती है। फिर हमें यहाँ पे दो बंदे दिखाए जाते हैं, जिसमें से जो लड़का होता है वो कह रहा होता है कि आखिरकार ये बच्चा किसी काम का है कि नहीं है, जिसपे लेडी बोलती है कि असल में ये बच्चा जो वोर्ड एंड जो सोर्ड है उनको जो है साथ में लेके आएगा और जो पूरी दुनिया है उसको जो है बचाएगा, मुझे पूरा यकीन है। नेक्स्ट सीन में विल कहता है कि मुझे वोर्ड एंड सोर्ड को एक साथ लाना होगा और इस शिन को बोलता है कि तुम अपने फायर मैजिक को मेरे ऊपर फेंक दो। यहाँ पे सीन समझ जाता है। फिर सीन सीधा यहाँ पे फायर मैजिक का इस्तेमाल करता है। जो यहाँ पे विल होता है वो फायर मैजिक को अपनी तलवार के अंदर डाल लेता है। अब ये देखते ही सभी बंदे बहुत ज़्यादा शौक में आ जाते हैं और उनको समझ नहीं आ रहा होता है कि आखिरकार ये सब क्या चल रहा है। तभी जो मॉन्स्टर होता है वो विल के ऊपर हमला करता है, लेकिन जो विल होता है वो जो होता है उसके हमलों से बच जाता है और यहाँ पे उसके हमलों को डॉज कर रहा होता है। और सीधा जो विल होता है वो जो होता है मॉन्स्टर के ऊपर हमला कर देता है और मॉन्स्टर के जो हमले होते हैं उनको काटते हुए आगे बढ़ रहा होता है और एक ही बार में उसके गले को काट देता है। अब ये देखने के बाद सभी बंदे बहुत ज्यादा ही शौक में आ जाते हैं। तभी हम देखते कि कुछ मॉन्स्टर का जो झुंड होता है वो फिर से यहाँ पे आ जाता है। तभी यहाँ पे जो एल्फ होता है ये कहता है कि ये तो डेथ गार्डियन है और इनसे आखिरकार हम लोग लड़ाई कैसे करेंगे। अभी जो एरिस होती है वो कह रही होती है कि हमारे अंदर बिल्कुल भी स्ट्रेंथ जो है नहीं बची है, आखिरकार हम लोग इन मॉन्स्टर से फाइटिंग कैसे करेंगे। तभी एक मॉन्स्टर यहाँ पे जो सीन होता है उसके ऊपर हमला करने वाला होता है। यहीं पे जो प्रोफेसर होते हैं वो जो होते हैं इन सभी को देख रहे होते हैं और जल्दी से इनके पास आने की कोशिश कर रहे होते हैं। तभी हम देखते हैं कि एकदम से बहुत सारे मैजिकल स्पेल यहाँ पे जो है कास्ट हो जाते हैं और यहीं पे कुछ बंदे आ जाते हैं और एक साथ ही मैजिक स्पेल का इस्तेमाल करते हैं और सभी जो मॉन्स्टर होता है उनको जो है खत्म कर देते हैं। और इन सभी का नाम होता है आडोल मास्टर। यहाँ पे आडोल मास्टर बोलते हैं कि बच्चों तुम लोगों ने काफी अच्छा किया इन सारे मॉन्स्टर को हरा के। तभी यहाँ पे विल के टीचर भी आ जाते हैं और ये सारे इनके सामने जो है सर झुकाते हैं। यहीं पे विल भी जो होता है इन सभी को देख के चौंक जाता है। तभी एक बंदा फिन जो यहाँ पे विल के पास आ जाता है और ये बोलता है कि तुमसे मिलके काफी खुशी हुई। फिर हम कुछ महीनों बाद का सीन देखते हैं जहाँ पे सभी बच्चों को जो मर चुके थे उनको डंजन से बाहर ले जाके यहाँ पे कवर में ले जाया जा रहा होता है। उनके माता पिता यहाँ पे इनको देखने के लिए आए होते हैं और वो बेचारे बहुत दुखी होते हैं। जिसके बाद हम देखते हैं कि सीन और जो बाकी बंदे होते हैं उनकी जो है मलहम पट्टी हो रही होती है और साथ में जो यहाँ पे टीना होती है वो एरिस को एप्पल खिला रही होती है। एरिस बोलती कि मुझे और एप्पल खाना है। इसी तरह एरिस बहुत सारे जो एप्पल होता है उनको जो है खा लेती है। तभी एरिस बोलती कि आखिरकार तुम कितने सारे एप्पल खाने वाली हो, तुमने यहाँ पे विल के लिए एक भी जो एप्पल है वो नहीं छोड़ा है। अब ये सुन के एरिस थोड़ा शर्मा जाती है और ये बोलती है कि मुझे माफ़ कर देना, असल में मैंने डंजन के अंदर बहुत सारे मैजिकल स्पेल का जो है इस्तेमाल कर लिया था जिसकी वजह से मेरी बहुत सारी जो एनर्जी है वो खर्च हो गई थी और मैंने काफ़ी समय से डंजन के अंदर कुछ खाया भी नहीं था जिसके कारण मुझे काफ़ी भूख लगी थी। यहीं पे जो एल्फ होता है ये बोलता है कि अगर वो बंदे बैटल के अंदर नहीं आते तो हम लोग बचते ही नहीं। जिस पे एरिस बोलते कि तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो, वैसे हमें दोबारा से अपने टॉपिक पे आना चाहिए। विल, अगर तुम यहाँ पे डंजन के अंदर नहीं होते और तुमने यहाँ पे बहादुरी नहीं दिखाई होती तो हम लोग जिंदा नहीं बचते। जिसे विल बोलते कि ऐसी बात नहीं है, मैंने कुछ खास नहीं किया, तुम सभी ने यहाँ पे जो है काफी अच्छा किया था। तभी जून बोलते कि हाँ विल ने यहाँ पे कुछ खास नहीं किया। ये सुन के टीना को गुस्सा आ जाता है और सीधा जून के मुंह में जो एप्पल है वो डाल देती है। यहाँ पे जून कहता है कि जल्दी करो एप्पल को बाहर निकालो। टीना कहते कि नहीं एप्पल को जो है तुम खा लो। जून कहता है कि मैं तो मर जाऊंगा। तभी जो शिन होता है ये बोलता है कि सबसे जरूरी बात यहाँ पे तुम मुझे ये बताओ कि आखिरकार तुम्हारी जो तलवार है उसने मेरी जो मैजिकल पावर है उसको जो है कहे सोख लिया। जिस पे टीना बोलती कि हाँ ये तो बहुत ज्यादा कमाल का था, मुझे भी इसके बारे में पता नहीं था। विल बोलते कि सही बताऊं तो मुझे भी इसके बारे में कुछ नहीं पता, वो एकदम सही हो गया। लेकिन जो बच्चा मेरे पास आया था वो सही में काफी कमाल का था। वो जो था उनके ग्रुप में था जिसका नाम फिन था। आखिर का इतना छोटा बच्चा उस ग्रुप में क्या कर रहा है? जिसपे ये लोग बोलते कि हो सकता है कि वो बच्चा भी काफी स्ट्रोंग हो। यहीं पे एरिस कहती कि मैंने इस ग्रुप के बारे में जो मास्टर हैं उनकी किताबें पढ़ रखा था। मास्टर ने लिखा था कि यहाँ पे ये जो ग्रुप है ये जो है जर्नल्स का ग्रुप है और ये हमेशा डंजन के अंदर जो है घूमते रहते हैं और ये काम ये लोग जनरेशन से कर रहे हैं क्योंकि जो इनकी क्वीन थी उन्होंने यहाँ पे जो मैजिक वेंट्रिया है उनको जो है वादा किया था कि वो लोग यहाँ पे जो डंजन है उसको जो है क्लियर करेंगे, इसलिए ये लोग डंजन को जो है क्लियर करते हैं और साथ में जो बंदे डंजन के अंदर फंसे होते हैं उनको बचाते हैं और जो खतरनाक चीजें होती हैं उनको भी खत्म करते हैं। फिर हम दूसरी तरफ फिन को देखते हैं जो टीचर से मिलने के लिए आया होता है। ये बोलता है कि टीचर आपसे मिलने काफी टाइम हो गया।
ये बोलता है कि मैं आपके लिए एक जो तलवार है वो लेके आया हूँ। टीचर बोलती कि ये तो वही तलवार है ना जो यहाँ पे मैजिक को खत्म कर सकती है। जिसपे फिन बोलते कि हाँ ये वही तलवार है और यहाँ पे मेरे जो मास्टर हैं उन्होंने मुझसे कहा था कि मैं इस तलवार को ले जाऊँ और आपको जो है सौंप दूँ। यहाँ पे टीचर कहती कि तुमने ये काफी अच्छा काम किया, हम जो इसे खत्म कर देते हैं। फिर टीचर अपने मैजिकल स्पेल का इस्तेमाल करती हैं और यहाँ पे जो तलवार है उसे जो है पानी में डाल देती हैं। फिर यहाँ फिन बोलता है कि वैसे टीचर ये काफ़ी गलत बात है कि आपने मुझे किसी ऐसे बच्चे के बारे में नहीं बताया था जो यहाँ पे सिर्फ तलवार का जो इस्तेमाल कर सकता है। टीचर बोलते कि हाँ वो जो है विल है और वो मेरा स्टूडेंट है और वो मैजिक का बिल्कुल इस्तेमाल नहीं कर सकता, लेकिन फिर भी वो जो एक मैजिक वेंड्रिया बनना चाहता है। ये सुन के फिन कहते कि सही में ये तो कमाल हो जाएगा अगर बिना पावर वाला बंदा यहाँ पे जो मैजिक वेंड्रिया है वो बन जाए। वैसे तो ऐसा कभी हुआ नहीं कि यहाँ पे कोई तलवारबाज जो है मैजिक वेंड्रिया बन जाए, लेकिन ये देखने में बहुत ज़्यादा मजा आएगा। मैं यहाँ पे इंतजार करूंगा उस लड़के का मैजिक वेंड्रिया बनने का। नेक्स्ट सीन में हम विल को देखते हैं जो यहाँ पे सोर्ड की प्रैक्टिस कर रहा होता है। तभी सिन बोलते कि तुम्हें मुझसे जो है लड़ाई करनी होगी विल। यहीं पे टीना बोलती कि आखिरकार तुम्हें क्या करने की कोशिश कर रहे हो सिन, यहाँ पे तुम अभी तक ठीक नहीं हुए। शिन बोलते कि नहीं मुझे नहीं पता, मुझे इससे लड़ाई करनी है। जिससे विल बोलते कि तुम पूरे ठीक हो जाओ फिर हम लोग लड़ाई कर लेंगे। यहाँ पे ये बोलते कि नहीं मैं तुमसे लड़ना चाहता हूँ। फिर जो विल होता है वो कहता है ठीक है। जिसके बाद ये दोनों लड़ाई करने के लिए यहाँ पे जो स्टार्ट हो जाते हैं। यहीं पे जो शिन होता है वो विल के ऊपर हमला करता है, लेकिन जो विल होता है वो शिन के हमलों से बच के भाग रहा होता है। यहीं पे जो टीचर होते हैं वो जो होते हैं इसको देख लेते हैं और ये देख के चौंक जाते हैं। और फिर टीचर इन दोनों को डांट लगाते हैं और भगा देते हैं। फिर हम देखते कि यहाँ पे दो महीने बीत जाते हैं। टीचर बोलते कि उस हमले को दो महीने बीत चुके हैं, लेकिन मुझे पता है कि तुम लोग उसे भूल नहीं पाओगे, लेकिन ये भी सच है कि तुम्हें आगे की जो पढ़ाई है वो भी करनी है, तुम्हारा जो ग्रेजुएशन है वो होने वाला है, इसलिए तुम्हारा फर्स्ट टर्म जो एग्जाम है वो होगा, क्योंकि तुम सभी सिक्स्थ ईयर में पहुंच चुके हो। और टीचर इन सभी को जो क्वेश्चन पेपर है वो दे देते हैं। यहीं पे जो विल होता है क्वेश्चन पेपर को देख के चौंक जाता है। अब दोस्तों इसी के साथ ये सीजन खत्म होता है। अब नेक्स्ट सीजन कब तक आएगा ये मुझे नहीं पता। मिलता हूँ आपको किसी और सीजन में, जब तक के लिए बाय बाय।